नमस्कार, 18 JUNE 2024 का dainik rashifal लेकर हम आप सभी के समक्ष यहाँ उपस्थित हैं। चंद्रमा तुला राशि स्थान में, स्वाति नक्षत्र, मंगलवार, तो वहीं ज्येष्ठ मास शुक्ल पक्ष चल रहा है। निर्जला एकादशी व्रत आज के दिवस में ही है। ज्येष्ठ मास की तपती दोपहरी और उसके साथ में किसी व्यक्ति को सेवा भाव के साथ जल से तृप्त करना, उसकी प्यास को बुझाने की तरफ जाना एक अद्भुत पुण्य का कार्य है। किसी भी व्यक्ति को अपने भावों से, वस्तु से, अपने सेवा संस्कार से तृप्त करने की ओर जाना उस व्यक्ति की संतुष्टि को प्रदत्त करने वाला एक क्रम है। जब व्यक्ति की तृष्णा हो, वो कुछ कह नहीं पाए और कोई व्यक्ति विशेष वहाँ तक पहुंचकर उसके लिए अपने भावों के साथ में आदर समाहित करने वाला हो तो सब कुछ परिवर्तित होने वाला होता है। इस एकादशी के दिवस विशेष के साथ में जब व्यक्ति विशेष इस सेवा भाव के साथ में जुड़ता है तो सबसे पहले वो अपने मन को तृप्त करता है। दूसरे की तृप्ति द्वितीय आगामी आधार के साथ में है, परंतु सर्वप्रथम खुद की तृप्ति निकल कर आती है कि बांटने के सुख के साथ में हम चले। स्वार्थ परक स्थितियों से निस्वार्थ भाव की ओर हम आगे बढ़ते चले गए और वहीं से मन के भाव परिवर्तित होने वाले रहे। समय दर समय ऐसे त्यौहार आते हैं, समय दर समय ऐसी अवस्थाएं आती है जहाँ पर व्यक्ति दान और पुण्य के महत्व के साथ में अपनी जीवन यात्रा को देखता है और कुछ न कुछ वहाँ से भी जोड़ने का प्रयत्न करता है, परंतु उस अर्थ से हटकर जब व्यक्ति इसी एक बात को अपने भीतर तक रखता है कि इस यात्रा के प्रवाह में बहुत कुछ ऐसा है जो उसे तृप्त कर रहा है और जो उसके लिए एक अलग माध्यम लेकर आ रहा है, वहीं से संतुष्टि निकल कर आती है। इस दिवस विशेष के साथ में जिस भी दान पुण्य की अवस्था के साथ में आप जुड़ सकते हैं उसमें तरल पदार्थ को ज़रूर सम्मिलित करने वाले रहें तथा जितना अपने हाथ से हो सके वो व्यवस्था अपनाना ज़्यादा आवश्यक। इस हाथ से दिया और इस हाथ को मालूम नहीं चला, वो है सेवा का भाव, वो है दान के साथ में पुण्य का भाव, और वो है ज्येष्ठ मास की तपती दोपहर के साथ में इस एकादशी व्रत के साथ में चलते हुए समागम का भाव, जहाँ व्यक्ति यदि निर्जल व्रत रखने की ओर जाता है तो उसको जल की एक एक बूंद का महत्व ध्यान पड़ता है और वहीं से वो इस प्रकृति के प्रति और अधिक सम्मान के साथ में जुड़ने वाला हो जाता है। कहीं कुछ और परिभाषा रखने की ज़रूरत ही नहीं, कुछ घंटों की प्यास ये बता देती है कि जल का महत्व कितना है। कुछ सेकंड्स के साथ में जो एक तरह से श्वास की स्थितियों को नहीं लें तो बता देती है कि प्राणवायु का महत्व कितना है। अन्न ग्रहण कुछ घंटों या कुछ दिनों तक नहीं किया जाए तो मालूम चल जाता है कि प्रकृति के साथ में जो ये अन्न की व्यवस्था है इसका महत्व कितना है। बस ये महत्व ही कृतज्ञता का भाव है। ये महत्व बताता है कि प्रकृति के साथ में सामंजस्य की आवश्यकताएं कितनी है। बहरहाल इन सारी चर्चाओं के बाद और साथ हम आपके समक्ष यहाँ 18 JUNE की dainik rashifal की स्थितियों की ओर बढ़ते हैं। मेष राशि, व्यापारिक जीवन में आज आपके लिए भागदौड़ है, परंतु बेहद शानदार परिणामों की प्रतिध्वनि भी आपके समक्ष बनी रह सकती है। गृहस्थ पक्ष के साथ में सामंजस्य लेकर आप चलने वाले होंगे। कोई भी मीटिंग की तरफ जा रहे हैं या कोई भी डिसाइसिव वर्किंग अप्रोच सामने है, उसमें आज आपकी परफॉर्मेंस देखते ही बनती है, रुकावटें बाधाएं नहीं। विद्यार्थी वर्ग एकाग्रता के साथ में चलने वाले रहेंगे। स्वास्थ्य में पेट से संबंधित समस्याओं से सावधानी बरत कर चलिएगा। विदेश संबंधी कार्यों में बेहतर संकेतों की प्राप्ति आपके साथ में उपस्थित, तो वहीं पर पारिवारिक जनों के साथ में कोई भी धार्मिक यात्रा का प्रयोजन मात्र बन रहा है तो उसमें भी स्वयं को जोड़कर रखना आपके लिए एक अद्भुत अवस्था क्रम का प्रतिमान कहा जाएगा। वहीं पर सुबह सुबह के अंतराल में एक से सवा घंटे तक मौन रहते हुए स्वयं को यदि हनुमंत उपासना की ओर जोड़ा जाता है तब भी निश्चल गति व्यक्ति विशेष अपने भीतर तक प्राप्त करता चला जाता है। वृषभ राशि षष्ठ भावस्थ है, यहाँ चंद्रमा की स्थितियां। स्वास्थ्य के प्रति सबसे पहले सजग रहकर चलिएगा। खान पान पर नियंत्रण रखने की आवश्यकता है, तो वहीं पर यात्राएं टाली जाती हैं तो अच्छा है। व्यापारिक जीवन में रुपए पैसे के लेन देन में अत्यधिक सावधानी बरतें। सुबह सुबह के अंतराल में जल्दबाजी भरे निर्णय बिल्कुल भी ठीक नहीं है। अपने भाग्य को और किस्मत के स्तर को देखने के बजाय अपनी कर्मशीलता को आज आप अधिक देखिएगा। लोगों के भरोसे रहकर चलना आज दुविधाजनक सिद्ध हो सकता है। सारे ही सिरों को अपनी ओर मोड़कर कामकाज में बढ़ने का प्रयास करते चले जाइएगा। नई रंगत स्वयं के लिए आप प्राप्त करने वाले होंगे। निर्णायक मौकों पर आत्मविश्वास में कमी रह सकती है, इस बात पर बारंबार विचार करते हुए आप चलिएगा। वहीं जो वर्किंग मॉडिफिकेशंस की अप्रोच आप लेकर चल रहे हैं उसमें भी आज पॉजिटिविटी आपके लिए रहने वाली होगी। आपने लोगों से विपरीत किसी कामकाज की शुरुआत की, सफल होंगे या असफल लोगों की नज़र है, परंतु हम चलते चले जा रहे हैं, अंततोगत्वा सफलता मिलती है और वहीं से लोग भी हमारे प्रति उत्साहित होने लगते हैं, मान सम्मान से देखने लगते हैं। वो प्रवृत्तियां आपके लिए उजागर। तो वहीं मिथुन राशि सर्वप्रथम पंचम भावस्थ रहेंगे चंद्रमा। आध्यात्मिक पक्ष के साथ में वृद्धि के प्रतिबिंब आपके लिए निरंतर तौर पर बने हुए हैं। तो वहीं मन के भीतर जो लंबे समय से चिंताओं के भाव बने हुए थे वो भी हटकर आगे बढ़ने वाले रहेंगे। बुध प्रधान राशि के महानुभावों के लिए सर्वांगीण लाभ की स्थितियों के साथ में वृद्धि के प्रतिबिंब हैं। अपनी रूटीन के साथ में जितनी फ्लेक्सिबिलिटी को आप अप्रोच करके चलने वाले होंगे उतनी ही पॉजिटिविटी आपके लिए। गृहस्थ पक्ष के साथ में संवाद कौशल की स्थितियां, तो वहीं छोटी-छोटी यात्राएं विराट सफलता के क्रम को आपके साथ में जोड़ने वाली हो सकती है।
इस समय अंतराल में आप यदि मशीनरी या फिर मैन्युफैक्चरिंग संबंधी किसी भी कामकाज के साथ में अपने जीविकोपार्जन को देखते हैं तो वहाँ से भी समृद्ध गतिशीलता आपके समक्ष यहाँ रहने वाली हो सकती है। मन के भीतर छोटी-छोटी बातों को लेकर कोई भी बुलावे रखकर चलने से बचिएगा। विद्यार्थी वर्ग भटकाव के शिकार होकर चलने से बचें। जो यात्रा आपकी है वो शिक्षा की है। शिक्षा जो जीवन पर्यंत व्यक्ति विशेष को एक अलग स्तर देकर रखती है, उसके प्रति समर्पित भाव आप जरूर रखिएगा। कर्क राशि, आज के दिवस में ऑफिस के स्ट्रेस आप पर थोड़े से हावी हो सकते हैं, उनसे संभल कर चलें। और रुपए पैसे के लेन देन में भले ही कितना ही घनिष्ठ व्यक्ति हो, कैलकुलेटिव रहकर चलिएगा। अजम्पशंस के साथ चलना या देख लेंगे उस प्रवृत्ति के साथ में चलना बिल्कुल ठीक नहीं। वाणी जितने नियंत्रित भाव के साथ में रहती है उतना अच्छा। आत्मविश्वास के सिरों को भरपूर स्तर के साथ में आप अपने लिए वृद्धि के प्रतिबिंब में लेकर चलने का प्रयत्न करते चले जाइएगा। और वहीं पर आज कुछ हद तक ब्रीदिंग को रिलेट करते हुए इश्यूज यदि डिस्टर्ब करते हैं तो प्रॉपर बेसिस के ट्रीटमेंट के साथ में खुद को आगे बढ़ाने की जरूरत रहेगी। मन के भीतर बारंबार विचारों की उद्विग्नता जो बनी हुई थी उससे हटकर आप चलने का प्रयत्न कीजिएगा। याद रखें कि गृहस्थ पक्ष और संतान पक्ष की ओर से जो आकस्मिक तौर पर सहयोग आपको कामकाजी जीवन में प्राप्त हो रहा है वो इस दिवस की नैसर्गिक ऊर्जा है आपके लिए। कामकाजी जीवन में अधिक समय बिताना पड़ सकता है, तो इसी वजह से आप छोटे-छोटे गैप के साथ में अपने कार्य कौशल को बढ़ाते चले जाएं। छोटे-छोटे गैप व्यक्ति को री एनर्जाइज करते हैं। घर परिवार से बात कर ली, मित्रों से चर्चा कर ली और फिर कामकाज की ओर संलग्न होते चले गए। ये भाव विवेक स्तर के साथ में आप अपने लिए अपना कर चलें। मन के भीतर छोटी-छोटी बातों के भुलावों के साथ में रहने की बिल्कुल भी आवश्यकताएं आपको यहाँ पर नहीं है। ये बात भी आप स्मृतियों में ज़रूर रखिएगा। सिंह राशि, देखिए पराक्रम के साथ में निरंतर तौर पर वृद्धि बनी हुई है। मन के भीतर के जो भटकाव लंबे सिरे से आपको परेशान कर रहे थे उससे हटकर आप आगे बढ़ने वाले होंगे। इंटरव्यू कॉल कोई भी आया है तो पॉजिटिविटी के रिफ्लेक्सेस के साथ में आपकी जर्नी को इवॉल्व करता चला जा रहा है। इस समय के अंतराल पक्ष में आध्यात्मिक स्तर पर प्रगति आपके लिए निरंतर तौर पर उजागर रहकर आगे बढ़ती चली जाएगी। सूर्य प्रधान राशि के महानुभाव छोटी-छोटी बातों में स्वयं को अव्यवस्थित करके चलने से बिल्कुल भी बचने वाले रहें। जो मन के भीतर किसी व्यक्ति विशेष को लेकर कुंठा बनी हुई है उससे भी हटकर अपनी जीवन यात्रा को आज देखने की आवश्यकता है। किसी संबंध के साथ में आप जुड़े, उस संबंध के साथ में जीवन के बंधन को आप देखना चाहते हैं, घर परिवार को आप इत्तला देना चाहते हैं, शनिदेव वक्री हों उसके पहले जो उनका अंतराल है आपके लिए अति विशिष्ट है, उस तरफ अपनी यात्रा को लेकर चलना आपके लिए काफ़ी हद तक बेहतर सिरा माना जाएगा और उसी अंतराल को सक्षम स्तर के साथ में आप देखते चले जाइएगा। कन्या राशि, धनागमन के साथ में वृद्धि, पारिवारिक जनों के साथ में संघर्षपूर्ण स्थितियां निरंतर हट रही है। रिसर्च संबंधी कामकाज में अटमोस्ट पॉजिटिविटी के बेसिस को रिफ्लेक्शंस में आप लेकर चलने वाले होंगे। तो वहीं आजीविका के कोई भी नए पक्ष को आप अपने साथ में उजागर करके चलना चाहते हैं, वहां पर भी बेहतरी, कुटुंबीजनों का सहयोग आपको प्राप्त होता चला जाएगा। वहीं खुद को जितना आप कामकाज में मैनेज करके चलेंगे, स्ट्रक्चर्ड नोट पर यह कार्य पूरा किया, इसके आगे बढ़े, इस तरह को भी पूर्णता के साथ में उल्लेखित किया, ये जो भाव स्तर है इसको जितना आप गम्य आधार पर लेंगे उतनी ही सकारात्मकता आप अपने लिए जोड़ते चले जाएंगे। आज के रूटीन के साथ में बहुत ज़्यादा एक्सपेरिमेंट्स के बेसिस को अपने साथ रख कर चलने से आपको बचना चाहिए, ये प्रमुख निवेदन है। तो वहीं पर सुबह सुबह के अंतराल में पूरे ही परिवार के साथ में सुंदरकांड का पाठ किया जाए, तरल पदार्थों के दान के साथ में जीवन यात्रा को जोड़ा जाए तो अत्यंत बेहतरी रह सकती है। तुला राशि, सर्वप्रथम तो यहाँ आपके लिए गृहस्थ पक्ष की ओर से भरपूर सहयोग बना हुआ है। व्यापारिक जीवन में जो उतार चढ़ाव लंबे समय से थे, अब वो हटने की तैयारी कर रहे हैं। यात्राएं बेहतर सरोकार आपके सामने रख रही है। स्टॉक मार्केट को रिलेट करते हुए इन्वेस्टमेंट्स अटमोस्ट पॉजिटिविटी को स्टेबलाइजेशन के साथ में देखने वाले होंगे। जो भी महानुभाव स्वयं को किसी बड़े कार्य के साथ में जोड़ना चाह रहे थे परंतु गुंजाइशें नहीं बन पा रही थी, उनके लिए भी अत्यंत सकारात्मक पक्ष यहाँ बनता चला जाता है। सर्वांगीण लाभ के सिरों में वृद्धि, गृहस्थ पक्ष हो या फिर संतान पक्ष, उनके साथ में कोई भी तरीके की यात्रा की अप्रोच को आप देख रहे हैं तो वहां पर भी अटमोस्ट पॉजिटिविटी आपके साथ रिफ्लेक्सेस के साथ में रहते हुए प्रतीत होती है। वृश्चिक राशि, खर्चों पर नियंत्रण रखिएगा परंतु विदेश संबंधी कार्यों के साथ में भरपूर संभावनाओं के सिरों में आप हैं। स्टॉक और रियल एस्टेट इन्वेस्टमेंट में बहुत ज़्यादा संभलें। मेडिकल और टेक्निकल फील्ड के साथ में जुड़े हुए महानुभावों के लिए आज भागदौड़ मान सम्मान के सिरों को लेकर आ रही है तथा आपके लिए नव आयाम को भी पदस्थापित करने वाला एक क्रम यहाँ पर बनने वाला हो सकता है। इस भावी क्रम को अपने साथ में जितनी गहराई से आप अपनाकर चलते चले जाएंगे उतनी ही इस यात्रा पक्ष को बेहतरी के प्रामाणिक क्रम आप देते चले जाएंगे, जिसमें कोई भी और रुकावट एवं बाधा आपके साथ में उपस्थित होने वाली नहीं। इस समय दोपहर के अंतराल में आलस्य से संबंधित स्थितियों से पूर्णतया बचकर चलने का प्रयत्न आप करें। गृहस्थ पक्ष के साथ में भी संवाद कौशल की स्थितियों को पूर्णकालिक तौर पर अपना कर रखना आपके लिए बेहद ज़रूरी है। वहीं धनुराशि, सर्वांगीण लाभ में वृद्धि है। मन के भीतर छोटी छोटी बातों से बुलावों के स्तर को लेकर चलने से आप बचते चले जाइएगा। सिचुएशनल बेसिस पर जितना आप अवेयर रहेंगे उतनी ही पॉजिटिविटी रिफ्लेक्सेस के साथ आपके लिए आती चली जाएगी। अपनी क्षमताओं पर पूरा पूरा भरोसा स्थापित करते हुए आगे की ओर बढ़ना आपके लिए बेहद ज़रूरी। गुरु प्रधान राशि के महानुभावों को चाहिए कि गृहस्थ पक्ष हो या फिर संतान पक्ष, छोटी छोटी बातों में उलझन रखकर चलने से आपको पूर्णतया बचने का प्रयास करना बेहद ज़रूरी क्रम के साथ में अवस्थित प्रतिमान कहा जाएगा। तो वहीं जो भी महानुभाव किसी व्यक्ति विशेष के साथ लंबे सिरे से गुंजाइशों का नया आयाम नहीं देख पा रहे थे, जुड़ाव नहीं देख पा रहे थे, उनके लिए भी आज के दिवस की सकारात्मकता देखते ही बनती है। तो वहीं याद रखिएगा कि सीजनल बिजनेस के साथ में आज आपके लिए मेजर चेंजेस सामने निकल कर आ सकते हैं। व्यवहारिक पक्ष में जो आक्रामकता कई बार बनी होती है उससे मुक्त रहकर चलने की पूरी पूरी ज़रूरत यहाँ आपके लिए। मकर राशि, इच्छा शक्ति प्रभावी तौर पर है। मन के भीतर के भटकावों से हटकर आप अपनी जीवन यात्रा को आगे बढ़ाते चले जा रहे हैं। मानसिक तौर पर जो दृढ़ता बनी हुई है वो कार्यों के संपादन के साथ में आपके लिए एक अलग स्तर लेकर आती है। ऑटोमोबाइल और मैन्युफैक्चरिंग संबंधी कामकाज में किसी भी रुकावट एवं बाधा को आप अपने साथ में देखने वाले नहीं हैं। याद रखिएगा कि हम प्रत्येक कार्य के साथ में समय को विभक्त करके चलने वाले रहें। इस समय में इस कार्य को करना है, उसके बाद में ऐसे आगे बढ़ना है। ये जो प्रक्रियाबद्ध चरण है आपके लिए बेहद शानदार कहा जाएगा। और वहीं कंस्ट्रक्शन संबंधी कामकाज में जो लंबे समय से आप उतार चढ़ाव की स्थितियों को देख रहे थे, उसमें भी काफ़ी हद तक सरलीकृत स्तर अपने लिए आप देखने वाले हो सकते हैं। तो वहीं मन के भीतर छोटी छोटी बातों के भुलावों से मुक्त रहकर चलने की पूरी पूरी ज़रूरत आपके लिए बनी हुई है। शनिदेव की मूल त्रिकोण कुंभ राशि, भाग्य का सहयोग है, आध्यात्मिक तौर पर प्रगति है। यात्राओं से संबंधित कामकाज में अत्यधिक बेहतरी के सिरे आपके समक्ष निक्षेपित होने वाले हो सकते हैं। गृहस्थ पक्ष के साथ में भावी संभावनाओं को देखते हुए आप अपने क्रमबद्ध चरण आगे बढ़ाते चले जाएंगे। कुंभ राशि के महानुभाव ठहराव के साथ में अपनी यात्रा को लगातार गतिमान करने वाले होते हैं तो ज़्यादा बेहतरी है। तो वहीं किसी भी व्यक्ति विशेष के साथ में जीवन यात्रा के स्पंदन को देखना होता है, उस लिहाजा ये समय आपके लिए अत्यधिक व्यवस्थित कहा जाएगा। पुराने संबंधों के साथ में पुनश्च है एक ताजगी आपके लिए लौट कर आती चली जा रही है। मन के भीतर बनी हुई चिंताओं से पूर्णतया मुक्त होकर आप अपनी यात्रा को देखने वाले रहेंगे। ये पक्षधर क्रम आप अपने साथ उजागर करते हुए ज़रूर चलते चले जाइएगा। और वहीं निवेदन है आपसे कि आज के दिवस में जो आनंद की धारा बह रही है उसके साथ में पूर्णतया खुद को जोड़ना, कई बार कामकाज को भूलकर जीवन यात्रा को देखना, ये आवश्यक क्रम होता है। उसी के साथ आप खुद को अपना कर चलें। मीन राशि, रिसर्च संबंधी कामकाज में पॉजिटिविटी, जिन वर्किंग फोल्ड्स के साथ में आप लंबे समय से अब्रप्ट बेसिस देख रहे थे वहां पर इम्प्रोवाइजेशन के नोट हैं। वहीं पर इच्छा शक्ति प्रभावी तौर पर आपके साथ साथ में गतिमान है। मन सारे ही भुलावों से दूर हटकर जीवन यात्रा को आगे की ओर बढ़ाने का कार्य करता चला जा रहा है। याद रखें कि वाणी पर नियंत्रण रखकर चलना इसलिए भी ज़रूरी है कि हम लोगों के साथ में कहीं पर भी रिएक्टिव मेजर्स को लेकर आने वाले बिल्कुल भी नहीं हों।
इस समय में आपको स्टमक को रिलेट करती हुई प्रॉब्लम से भी सावधानी रखनी चाहिए। तो वहीं जो भी महानुभाव फैसिनेशंस के साथ में खुद को ड्राइव होता हुआ देख रहे हैं, लग रहा है कि यहाँ फैसिनेशंस के साथ में ही चलेंगे और कहीं न कहीं गफलत भरे निर्णय के साथ में होंगे, उससे स्वयं को संभालने की पूरी पूरी ज़रूरत आपके लिए बनी हुई है। तो ये था 18 जून 2024 का dainik rashifal. अब ऐसे ही चर्चाओं के साथ उपस्थित होने का प्रयत्न करते रहेंगे। धन्यवाद एवं कोटिशः आभार।